हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है VET manTRA में। मैं हूं डॉक्टर क्षितिज गोस्वामी और उम्मीद करता हूं आप सभी अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। देखिए, आज की वीडियो में मैं आपको एक लाइव डेमो देकर के दिखाऊंगा कि पपी में parvovirus की पहचान कैसे की जाए। और आज के टाइम में जब चीज़ें एडवांस हो रही हैं, लोग एडवांस हो रहे हैं, अपने पपीज़ का बहुत ज़्यादा ख्याल रख रहे हैं, तो इस चीज़ में वो लोग जो हैं इस चीज़ को भी अलाउ करते हैं कि हमें जल्दी से डायग्नोसिस करके बताएं कि सच में parvo जैसी घातक बीमारी हमारे पपी को है या नहीं है। जैसे ही हम पपी किसी से लेकर आते हैं, किसी ब्रीडर से लेकर के आते हैं, बाहर से मंगवाते हैं, तो सबसे पहले हमारे मन में डाउट होता है कि पपी हेल्दी हो और कहीं बीमार ना हो। बीमार भी खासकर parvo या फिर डिस्टेम्पर जैसी जो दो बीमारियां हैं, जो बहुत ज़्यादा कंटेजियस बीमारियां हैं, जिसमें पपी की लाइफ भी जो है वो, जिसको हम बोल सकते हैं ख़त्म हो सकती है, ऐसी बीमारियों का पता कैसे लगाया जाए, क्विकली कैसे पता लगाया जाए। या फिर बहुत सारे ऐसे मामले होते हैं जब पपी में सिम्टम धीरे-धीरे बिल्डअप होते हैं, पता चलता है कि पपी को सच में parvovirus infection हो गया है। उसके लिए क्विकली डायग्नोसिस करने के लिए parvovirus के लिए, के लिए किट आती है, parvo detection kit या फिर CPV canine parvovirus के लिए किट आती है। आइए इस टेस्ट को कंडक्ट करके देखते हैं कैसे ये टेस्ट किया जाता है।
दोस्तों, parvo diagnosis किट आती है मार्केट में और ये क्विकली आपको जो है parvovirus का कंफर्मेशन दे देती है। ये किट जो है वो पाँच सौ रुपये की मिलेगी आपको मार्केट में और क्विक वेट नाम से कंपनी जो है उसकी अच्छी किट मिल जाएगी। इसमें आपको एक डाइल्यूएंट मिलता है और ये डाइल्यूएंट जो है आपको एफेंड्रॉफ ट्यूब में डालना होता है। जैसे कि ये ट्यूब जो है वो एफेंड्रॉफ ट्यूब है, इसमें आपको दस से पंद्रह ड्रॉप्स इसकी डाल देनी है और उसके साथ में ही आपको एक स्वैब मिलता है। जैसे कि ये एपेंड्रॉफ ट्यूब है, उसमें आप डाइल्यूएंट डाल दें और ये जो स्वैब मिलता है कॉटन का, इसको parvo के लिए जब हम यूज़ लेंगे तो उसका सैंपल हमें रेक्टल सैंपल या फिर पपी की पोटी में से लेना होता है। तो रेक्टम में इंसर्ट करने के बाद में आपको जो इसके साथ में जो सैंपल आएगा उसको इस ट्यूब के अंदर जो आपने डाइल्यूएंट डाला था उसमें मिक्स कर देना है अच्छे से और उसके बाद में एक ड्रॉपर के थ्रू इस किट में आपको वो डाइल्यूएंट डाल देना है। तो देखिए, ये तीन महीने का बीगल आया था हमारे पास में, जिसको वॉमिटिंग और लूज मोशन के साइन थे और वॉमिटिंग और लूज मोशन parvo लाइक कर रहा था। तो हमने पहले इसका टेस्ट परफॉर्म करना बेहतर समझा और इस टेस्ट के लिए हमने ये क्विक वेट जो किट है उसको यूज़ लिया। सबसे पहले हमने डाइल्यूएंट जो है, जो इस किट के साथ में डाइल्यूएंट आया था, उसे एफेंड्रॉप ट्यूब में डाल लिया और उसकी 10 से 15 ड्रॉप्स हमने उस ट्यूब के अंदर डाल दी। तो देख सकते हैं आप, हमने ट्यूब के अंदर जो है वो डाइल्यूएंट को ऐड कर दिया है। अब हम क्या करेंगे, इस डाइल्यूएंट को एक तरफ रख करके, इस ट्यूब को एक तरफ रख करके हम जो है स्वैब को निकाल लेंगे। स्वैब निकालने के बाद में हम इस पपी के रेक्टम से इसका सैंपल लेंगे। आप रेक्टम में जो फीकल जो मटेरियल होता है उससे ले सकते हैं, या जब वो पॉटी करता है तो उससे भी सैंपल लिया जा सकता है। और ये देखिए, जैसे हमने इसके रेक्टम में एनस के थ्रू इंसर्ट किया स्वैब को और उसे अच्छे से हमने सैंपल को कलेक्ट किया है। और सैंपल कलेक्ट करने के बाद में आप इसको डाइल्यूएंट में डाल देंगे, अच्छे से सॉल्यूशन बना देंगे। तो आप देख सकते हैं कि हमने यहाँ पर डाइल्यूएंट के अंदर इसको मिक्स कर दिया अच्छे से। तो ये स्वैब में जो भी रेक्टम के थ्रू हमने जो फीसेस का सैंपल लिया था वो मिक्स कर दिया है। और अब आप क्या करेंगे, अब एक ड्रॉपर साथ में इसके आया है, तो जो ड्रॉपर आया है उसको, उसके थ्रू हम इसे इस किट में डालेंगे। तो हमने एक बार अच्छे से सैंपलिंग करने के लिए दोबारा से रेक्टम का सैंपल लिया और इसे मिक्स कर दिया इस डाइल्यूएंट के साथ में। अब हमारा जो नेक्स्ट स्टेप रहेगा वो ये रहेगा कि हमें ड्रॉपर लेना है और ड्रॉपर लेने के बाद में ड्रॉपर में इसको फिल कर देना है। जब आप ड्रॉपर में इसको फिल कर लेंगे और उसकी, ये देखिए ड्रॉपर के थ्रू हमने इस डाइल्यूएंट को ले लिया है। और अब जो डायग्नोसिस किट है उसमें जो स्पेस दिया हुआ है जहाँ से आपको ड्रॉप्स डालनी है वहाँ पर आप धीरे-धीरे ड्रॉप्स डालेंगे। जैसे ही ये सॉल्यूशन आगे किट में स्प्रेड होगा आपको उसमें लाइनिंग्स बनते हुए दिखाई देंगी। अगर parvo नेगेटिव आएगा तो केवल एक लाइन बनेगी, अगर parvo पॉजिटिव आता है जैसा कि इस केस में रहा और ये पपी parvo पॉजिटिव है, आपको सामने आपकी आंखों से दिख जाएगा कि इसमें दो स्ट्रिप्स बन रही हैं, दो लाइनिंग्स बन रही हैं। इसका मतलब ये है कि ये पपी अनफॉर्चुनेटली parvo पॉजिटिव है, parvo साइन इसमें प्रॉपर आ चुके हैं और अब इसका हमें जो ट्रीटमेंट प्रोसीजर है वो parvo के अकॉर्डिंग ही फॉलो करना पड़ेगा। ये देखिए, ये दोनों स्ट्रिप्स इसमें सी और टी जो है उसमें स्ट्रिप्स बन चुकी हैं, मतलब कि ये पपी parvo की चपेट में आ चुका है। तो हमें इस किट से कंफर्म हो जाएगा, हाथों हाथ हैंड टू हैंड आपको रिजल्ट मिलेगा, क्विक रिजल्ट मिलेगा।
बहुत से पेट ऑनर्स और बहुत से वेट्स को कई बार टाइम लग जाता है parvo को डिटेक्ट करने में, तो यहाँ पर आप पहले स्टेप में ही parvo को डिटेक्ट कर सकते हैं। साथियों, वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। Thank you.